ये जानना ज़रूरी है कि जो गठिया है बच्चों में, क्या उनकी आंखें भी ड्राई कर रहा है? गठिया आपके फेफड़ों पे, आपके हार्ट पे, हर चीज़ पे असर डाल सकता है। अगर बच्चा कह रहा है कि सुबह उठ के मुझे यहाँ दर्द होता है, यहाँ दर्द होता है, या फिर उसमें कहीं सूजन है, तो टेस्ट ज़रूर करवाएं। एलोपैथी में सप्रेशन है। जब आप किसी भी बीमारी को दबाते हैं, इम्यूनोसप्रेसेंट्स जब आप देते हैं अपने बच्चे को, तो आपका बच्चा एक कॉमन कॉफ एंड कोल्ड से भी नहीं लड़ सकता। कुछ पेरेंट्स क्या करते हैं, उनका बच्चा ज़रा सा बीमार हुआ नहीं, वो लगातार उनको फीवर रिड्यूसिंग एंटीपायरेटिक ड्रग्स देते रहते हैं। आप अपने बच्चे के टेस्ट बड्स पे काम कीजिए, बचपन से ही उसको एक्सट्रीम टेस्ट्स की आदत मत डालिए।
Sehatnama में आज बात बच्चों में होने वाले गठिया रोग पर। बच्चे भी आजकल rheumatoid arthritis यानी गठिया का शिकार हो रहे हैं, लेकिन ऐसा क्यों हो रहा है और कैसे इन छोटे बच्चों का ध्यान रखा जाए अगर उन्हें गठिया हो जाता है, rheumatoid arthritis हो जाता है। सारिका शर्मा बताएंगी, जो फंक्शनल मेडिसिन एक्सपर्ट हैं, डायटीशियन भी हैं। बहुत बहुत स्वागत सारिका। सो हमने गठिया पर पूरी एक सीरीज़ बनाई हुई है, जो दर्शक जिन्होंने अभी तक नहीं देखी है वो देख सकते हैं। लेकिन आज सारिका हम बात करेंगे बच्चों में भी गठिया बढ़ रहा है, rheumatoid arthritis, और वो बेचारे बच्चे जिनके जोड़ जोड़ों में सूजन आ जाती है, दर्द होता है, उनके लिए सहना भी जो है वो बहुत मुश्किल होता है। तो बच्चों में क्यों गठिया बढ़ रहा है?
जी Rajinder, सबसे पहले हमें ये जानना बहुत ज़रूरी है कि गठिया किस तरह का है। ऑटोइम्यून डिसऑर्डर है तो ये जानना ज़रूरी है कि जो गठिया है बच्चों में, क्या उनकी आंखें भी ड्राई कर रहा है, मुंह भी सूखता है क्या बच्चे का? क्योंकि गठिया सिर्फ आपके जोड़ों तक ही सीमित नहीं होता है, गठिया आपके फेफड़ों पे, आपके हार्ट पे, हर चीज़ पे असर डाल सकता है। हार्ट की जो अंदर की आर्टरीज होती है उसमें भी इन्फ्लेमेशन कर सकता है, लंग्स की स्कारिंग कर सकता है, शॉग्रन सिंड्रोम कर सकता है, और कई बच्चों में ज़्यादातर कॉमन होता है एंकिलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस।
वो क्या है?
एंकिलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस भी एक तरह का गठिया ही होता है। तो गठिया के कई प्रकार हैं, तो ये जानना, कई लोग सोचते हैं गठिया मीन्स सिर्फ जोड़ों तक सीमित है चीज़। गठिया के पेशेंट्स जो हैं उनमें बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस आने का खतरा रहता है। कई पेशेंट्स की आंखें बहुत ज़्यादा ड्राई रहती हैं और ये ड्राइनेस जो है उनके विजन पे भी इम्पैक्ट करती है, यानी उनकी दृष्टि भी बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाती है।
हम्म।
तो जब भी बच्चों में ऐसे सिम्टम्स हों उसको इग्नोर नहीं करें। अगर बच्चा कह रहा है कि सुबह उठ के मुझे यहाँ दर्द होता है, यहाँ दर्द होता है, या फिर उसमें कहीं सूजन है, तो टेस्ट ज़रूर करवाएं। अब यहाँ पर टेस्ट जब हम करवाते हैं तो कुछ पेशेंट्स जो हैं वो कहते हैं कि मेरा आर ए फैक्टर नेगेटिव है लेकिन मुझे दर्द है।
हम्म।
तो इसका मतलब ये नहीं है कि उसको गठिया नहीं है। टेस्ट जो है वो यूजलेस हो जाता है बहुत सारे केसेस में, क्योंकि सीरो नेगेटिव रूमेटॉइड आर्थराइटिस बहुत कॉमन होता है। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि अगर हम 100 पेशेंट्स का टेस्ट करवाएं रूमेटॉइड आर्थराइटिस का, इनमें बहुत पैनल होता है, एंटी सी सी पी भी होता है, ए एन ए भी होता है, रूमेटॉइड फैक्टर होता है क्वांटिटेटिव। अगर हम इनका टेस्ट करवाएं तो इनमें से कम से कम भी 10-15 पेशेंट्स ऐसे होंगे जिनका रूमेटॉइड टेस्ट जो है वो पॉजिटिव आएगा, लेकिन उनको कोई सिम्टम नहीं है और ना आने वाली ज़िंदगी में उनको ये बीमारी होने वाली है। तो कई बार पेशेंट्स में रूमेटॉइड फैक्टर यूं ही पॉजिटिव आ जाता है और कई बार पेशेंट को बीमारी है, सारे सिम्टम्स हैं, लेकिन आपका टेस्ट नेगेटिव आता है। उस केस में हम कहते हैं this is sero negative rheumatoid arthritis. अब इसमें आपके सिम्टम्स डिफरेंट नहीं होने वाले हैं, you are going to suffer the same जितना एक पॉजिटिव यू नो टेस्ट वाला पेशेंट सफ़र करने वाला है।
सो बच्चों को आर्थराइटिस होने की क्या वजह है?
जैसा हमने डिस्कस किया था कि बड़ों के बारे में जब हमने बात की थी कि हमने ये चीज़ कंक्लूड की थी कि कुछ फैक्टर्स हैं जैसे कि emotional stress, emotional trauma and long abuse of antibiotics, खराब डाइट का होना, जंक फूड का होना। अब बच्चों में जैसे मान लीजिए बहुत छोटा बच्चा है, अब वो तो निर्दोष है, उसे कोई मेंटल स्ट्रेस भी नहीं है, तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है कि वो कैसा माइक्रोबायोम लेके पैदा हुआ है।
हम्म।
जब वो प्रेग्नेंट थी उसकी मदर, व्हेन जब वो अपने माँ के गर्भ में था, तो उसकी माँ का क्या स्टेट ऑफ माइंड था।
अच्छा, मतलब एक गर्भवती महिला जो है क्या सोच रही है, अगर वो तनाव में है तो उसके बच्चे को भी उस तनाव का असर पैदा होने के बाद पड़ सकता है।
जी। बिल्कुल, इसीलिए आपने देखा है कि कैसे हमारे पुराने ज़माने से लोग कहते आए हैं कि गर्भ संस्कार बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है। तो यहाँ पर क्या है कि अगर वो जब अपनी माँ के गर्भ में है अब माँ अगर बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में है तो नेचुरली माँ की सेहत अच्छी नहीं रहेगी, और जब माँ की सेहत अच्छी नहीं रहेगी तो उसकी खुद की सेहत खराब होगी और साथ ही में उसके फीटस जो है, फीटस का भी जो आने वाला गट माइक्रोबायोम जिसको कहते हैं, इसे हम आम भाषा में अगर समझाएं तो किस तरह के माइक्रो ऑर्गेनिजम्स बच्चा अपना डिफेंस लेके पैदा होता है, तो वहाँ पर कमी पाई जाती है कि उसके इम्यून सेल्स ही इतने स्ट्रांग नहीं बने हैं कि वो कुछ चीज़ों को कंट्रोल कर सके और वो ऑटो इम्यून डिसऑर्डर का कई बार रूप ले लेता है।
हम्म। ओके।
दूसरी वजह जो हमने देखी है वो ये है, कुछ पेरेंट्स क्या करते हैं, उनका बच्चा ज़रा सा बीमार हुआ नहीं, फीवर चढ़ा नहीं, वो लगातार उनको फीवर रिड्यूसिंग एंटीपायरेटिक ड्रग्स देते रहते हैं। एंटीबायोटिक्स का कोर्स तो वो यूं करा देते हैं कि कुछ भी नहीं है, फटाफट एंटीबायोटिक दे दो, और उनको लगता बच्चा अब सेफ हो गया। अब वो ये नहीं समझते उस छोटे से बच्चे की जो गट लाइनिंग है जब वो डैमेज होगी तो क्या असर पड़ सकता है। बच्चे तो बार-बार बीमार पड़ते ही हैं। अब हम हमेशा से कहते हैं कि फीवर इज़ योर फ्रेंड, सर्दी जुकाम बुखार, these are all happy crisis.
हम्म।
इसमें आपको इतना ज़्यादा परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं होती है। फीवर आप चढ़ने दीजिए, नेचुरली अगले दिन फीवर रिड्यूस होगा और बच्चा जल्दी रिकवर हो जाएगा, बजाय कि अगर आप टेम्परेचर उसका घटाते जाएं। ये बहुत इंटेलिजेंट एक बॉडी है। बॉडी अपना टेम्परेचर क्यों बढ़ा रही है उसके पीछे वजह है। बॉडी अपना टेम्परेचर बढ़ा रही है ताकि वो अंदर वायरस या बैक्टीरिया या पैथोजन जिसकी वजह से शरीर बीमार है उसे वहीं पे किल कर सके अपना टेम्परेचर बढ़ाकर। हम लोग क्या करते हैं, इंटरवेंशन करते हैं एज पेरेंट्स, उनको बुखार की दवाई देते हैं और बार-बार बॉडी ठंडी करते हैं, तो वो इलनेस भी प्रोलॉन्ग होती है और साथ में प्लेंटी ऑफ साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं।
हम्म, हम्म। तो एक तो बेवजह एंटीबायोटिक बिल-, बच्चों को बिल्कुल ना दें, बड़ों को भी नहीं लेनी चाहिए। सो बेवजह एंटीबायोटिक आप ना दें।
बिल्कुल।
सो एंटीबायोटिक देना भी वजह हो सकती है बच्चों में गठिया की।
बहुत लंबे अरसे तक अगर दिया जाए एंटीबायोटिक, वन और हाँ, वंस अ ईयर अगर कोई कोर्स करना पड़ रहा है तो दैट डज नॉट दैट डज नॉट मैटर.
हम्म, फ्रीक्वेंटली। हम्म, हाँ, कभी-कभी ज़रूरी भी हो जाता है और वो भी, अ, बच-, डॉक्टर की, अ, प्रिस्क्रिप्शन से दे।
या
कई बार पेरेंट्स खुद कहते हैं इसको तो एंटीबायोटिक दे दो, फटाफट बच्चा ठीक हो जाएगा, तो वो नहीं करना है।
बिल्कुल, बिल्कुल नहीं करना है। और अभी बहुत सेंसिबल डॉक्टर्स हैं हमारे जो एंटीबायोटिक्स नहीं लिख कर देते हैं। अब वायरल इन्फेक्शन में तो वैसे ही एंटीबायोटिक्स का कुछ मतलब नहीं बनता है।
हम्म, हम्म, तो अब बच्चों में वजह तो आपने बता दी, लेकिन, अ, अ, हो चाहे तो अब उनका कैसे ध्यान रखा जाए? छोटे हैं बच्चे, खुद तो मैनेज कर नहीं सकते, तो एक तो इलाज क्या है और किन बातों का ध्यान रखने की ज़रूरत है?
बहुत सारे पेरेंट्स सोचते हैं कि बच्चा है, खाने दो, कुछ भी पचा जाएगा। ठीक है, वो पचा भी जाता है क्योंकि बहुत स्ट्रॉन्ग हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है, डाइजेशन बहुत अच्छे से हो जाता है, उम्र ही ऐसी है। लेकिन कहीं ना कहीं जब बच्चे की गट लाइनिंग डैमेज हो रही है, डाइजेस्टिव सिस्टम खराब हो रहा है, तो ओवरऑल हेल्थ पे बहुत बुरा असर आता है। बच्चा एक ब्लैंक स्लेट है, उस पर आप कुछ भी लिख सकते हैं। आप अपने बच्चे के टेस्ट बड्स पे काम कीजिए, बचपन से ही उसको एक्सट्रीम टेस्ट्स की आदत मत डालिए। एक्सट्रीम टेस्ट का मतलब है एक्सेसिव सोडियम, एक्सेसिव शुगर जो बाहर पैकेज्ड फूड में मिल रहा है।
हम्म,
आप सोचिए,
बहुत ज़्यादा नमक, बहुत ज़्यादा मीठी चीज़ें, चिप्स और बिस्किट बड़े आराम से लोग पकड़ा देते हैं, चॉकलेट दे देते हैं,
जी बिल्कुल। आप ये सोचिए कि बच्चे किस तरह से कोक की बॉटल पी जाते हैं। एक कोक की बॉटल में 24-25 ग्राम्स तक शुगर होती है, तो कहाँ से बच्चों का you know digestion अच्छा रहने वाला है। अभी अगर मान लीजिए चाइल्डहुड में उनको कोई प्रॉब्लम नहीं है, आगे जाके आप हार्ट पेशेंट्स तैयार कर रहे हैं, आप हाइपरटेंशन पेशेंट्स तैयार कर रहे हैं, आप ऑस्टियोआर्थराइटिस पेशेंट्स तैयार कर रहे हैं। तो यहाँ पर अगर मैं रूमेटॉइड आर्थराइटिस के पेशेंट्स की, जो हमारे छोटे बच्चे हैं उनकी बात करूँ, तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप उनकी डाइट का ख्याल रखें और ताकि उनका गट रिपेयर हो सके। अब यहाँ पर घर का ही खाना देना है, जैसे हमने बड़ों वाली, बड़ों की रूमेटॉइड आर्थराइटिस वाली वीडियो में डिस्कस किया था कि खाना कैसा होना चाहिए, वही बच्चे पे भी आपका अप्लाई करेगा with few variations, no doubt, because छोटे बच्चे हैं। साथ में दवाइयाँ भी हम उस तरीके से देते हैं जिस टाइप का कॉन्स्टिट्यूशन होता है बच्चे का। डाइट के साथ साथ उनके लिए आयुर्वेदिक मेडिसिन्स भी बहुत काम करती हैं। और बच्चों का जो रूमेटॉइड आर्थराइटिस है, अगर हम बचपन से ही इस चीज़ को रेमिशन में डाल दें तो आगे हम उनका बहुत स्ट्रॉन्ग एक गट बना सकते हैं, ताकि उनका ये सारी उम्र रेमिशन में ही रहे।
तो वो ठीक हो जाता है?
ठीक हो जाते हैं। बहुत सारे पेशेंट्स हैं मेरे पास, बहुत सीरियस पेशेंट्स ठीक हुए पड़े हैं, तो बहुत अच्छा रिजल्ट है।
तो किस उम्र के बच्चे हैं आपके पास जो गठिया के मरीज़ हैं?
मेरे पास सबसे छोटा पेशेंट जो हैं वो सिक्स इयर्स के हैं।
छः साल का।
जी, क्योंकि पेरेंट्स को समझ आने में ही देर लग जाती है कि गठिया भी हो सकता है बच्चों को, तो वहीं पे दो तीन साल कई बार निकल जाते हैं।
अच्छा। हम्म, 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 और कुछ खास बातों का ख्याल?
हमने ये देखा है Rajinder कि होलिस्टिक लाइफस्टाइल, डाइट इतना ज़्यादा इफ़ेक्टिव है कि हमारे पास ऐसे ऐसे पेशेंट्स आते हैं जो 20-20 साल से स्टेरॉइड्स, डीमैड्स, इम्यूनोसप्रेसेंट्स ले लेकर हार चुके थे, अपना इतना डैमेज कर चुके थे, अल्टीमेटली डाइट ने ही उन्हें ठीक किया है।
हम्म, तो बच्चों के भी अ, डाइट पे ध्यान रख के उनका गठिया ठीक किया जा सकता है।
बिल्कुल। बिल्कुल किया जा सकता है, क्योंकि एलोपैथी में सप्रेशन है।
हम्म।
जब आप किसी भी बीमारी को दबाते हैं, इम्यूनोसप्रेसेंट्स जब आप देते हैं अपने बच्चे को, तो आपका बच्चा एक कॉमन कॉफ एंड कोल्ड से भी नहीं लड़ सकता, क्योंकि इम्यून सिस्टम सप्रेस कर दिया गया है।
हम्म।
स्टीरॉइड्स देके आप क्या करेंगे? आप क्या करेंगे इस तरह की दवाइयाँ देके, पेन किलर्स जो सिर्फ बीमारी को दबा रहे हैं, सरफेस पे लेवल पे काम कर रहे हैं। हमें काम करना है जड़ पर।
जड़।
बिल्कुल, हमें अपना सब कुछ इस तरह से फिक्स करना है हॉलिस्टिक वे में कि बच्चा बिल्कुल हेल्दी हो जाए।
हम्म, तो अब पेरेंट्स के लिए कुछ टिप्स जिन अ, बच्चों को गठिया है उनके पेरेंट्स के लिए, माँ बाप के लिए।
जी, बच्चों को बहुत शुरू से ही बहुत हेल्दी आदतें डालें। जैसे ही आपका बच्चा छः महीने का होता है, सबसे पहले breast feeding is very important. Breast feeding कराएं एक्सक्लूसिव छः महीने तक। उसके बाद जब वीनिंग का टाइम आता है, नए नए खाने इंट्रोड्यूस करने का टाइम आता है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि पेरेंट्स एक्साइटमेंट में क्या करते हैं, उनको ऐसी ऐसी चीज़ों का टेस्ट डेवलप करवा देते हैं कि बच्चा कभी घर का सादा खाना एंजॉय ही नहीं कर पाता।
ट्रू।
बच्चों के टेस्ट बड्स को शुरू से ऐसा डेवलप कीजिए कि बच्चे को हेल्दी खाने में ही स्वाद आए, जंक फूड उसको पसंद ही ना हो।
हम्म।
ठीक है, ये ये सच है, ये बहुत सारे पेरेंट्स अब कर रहे हैं। आप खुद ये चीज़ करके देखिए कि अगर आप हेल्दी खाना खाते हैं ना, तो आपको क्रेविंग्स नहीं रहती हैं।
हम्म।
Cravings are a sign of deficiency in your body, craving is a sign of sick body. ठीक है, तो बहुत ध्यान रखें इस चीज़ का कि बच्चे को, बच्चा जैसे मैंने बताया एक खाली स्लेट है, उस पर आप कुछ भी लिख दीजिए। अब दूसरी बात, बच्चे बीमार पड़ते हैं, ठीक है, बच्चे बार बार बीमार पड़ते हैं, ये इस चीज़ को बहुत ज़्यादा सीरियसली नहीं लेना चाहिए।
हम्म।
बात बात पर एंटीबायोटिक्स बच्चे को नहीं दे, बच्चे को फीवर रिड्यूसिंग मेडिसिन्स बेवजह नहीं दे, बच्चे को सिर्फ दर्द हो रहा है तभी दे।
हम्म।
ठीक है, इस चीज़ को आप अवॉइड कर सकते हैं। आप बच्चे के डाइजेस्टिव सिस्टम को, उसकी गट लाइनिंग को प्रोटेक्ट करें।
हम्म। क्या नहीं करना चाहिए जिनके घर में बच्चों को गठिया हो जाए?
बच्चों को गठिया जिनको हो गया है उनकी तो अलग बात, लेकिन जो हेल्दी हैं उनके लिए भी मैं एक चीज़ बताना चाहूँगी कि पेरेंट्स जो हैं बच्चों को पैकेज्ड फूड्स देने बंद करें।
हम्म।
जैसे चिप्स है, बिस्किट्स है, कुकीज़, इस तरह की चीज़ें देना बंद करें और उन्हें आदत डालें सिर्फ हेल्दी फूड की। आप एक You know एक हाइजीन बनाइए अपने घर में कि हमारे को इकट्ठे बैठकर घर का खाना ही खाना है। कई पेरेंट्स ये सोच के खुद को सेटिस्फाई कर लेते हैं कि मैं घर पे ही बना देती हूँ, नूडल्स मैं घर पे ही बना देती हूँ, आफ्टर ऑल पैकेट ही तो तोड़ के बना रहे हैं, तो रेडी टू ईट मिक्सेस ये सब मत दीजिए बच्चों को।
हम्म।
बच्चों को होलसम मील्स दीजिए ताकि उनकी बॉडी रिपेयर हो सके और वो किसी भी बीमारी से फाइट करके हेल्दी तंदुरुस्त बन के निकल सके।
हम्म, अच्छा, जब बच्चों में गठिया का दर्द होता है उसे कैसे मैनेज करें?
बच्चों में गठिया का जब दर्द होता है तो स्वेलिंग अगर है, सूजन अगर है, तो वही करना है कि आपको एक पोटली लेनी है, उस पोटली में नमक डालना है, ठीक है।
सूजन,
नमक डाल के उसको तवे पे गरम करना है पोटली को, और उसके बाद वहाँ पर सिकाई करनी है एक उस एरिया पर, ठीक है।
हम्म।
उसके अलावा रात को सोते वक्त अगर वहाँ पर कैस्टर ऑयल यानी इरंडी के तेल की एक एप्लीकेशन करके बच्चे को सुला दिया जाए तो क्या होगा, एक दो दिन लगेगा कि दर्द बढ़ा है, लेकिन वो रिलीज हो जाएगा, उसके बाद आपका दर्द जो है बच्चे का कम हो जाएगा।
कम होता जाएगा।